आपका नाओ गुपार गाओ लखेपुर और प्रखन ब्लोग पक्तियार पुर जीला पटना पटना सर आपने ये मिर्चा का खेती किये हैं कितना खेती करते हैं आप मिर्चा का ये केकड करते हैं तो ये केकड में आपने क्या डाला है इस मिर्चा में बायो संजीवनी राइक तो नौ सितंबर को आप डाले थे और आज हो गया है शात अक्टूबर तक्रीबन आपको अठाइज दिन हुआ है अठाइज दिन में आपको फसल में क्या अंतर दिख रहा है और इसमें और क्या फसल पत्तियों का चोड़ी करन भी आपको अच्छा तरीके से किया है अब फसल आपको हरा भरा एकदम है स्वास्ट गजिम कर दिया इसको जहां को बढ़ा दिया है और उसमें में आपका कुछ भी नहीं था कि वहल पत्ता यह एक पत्ता लगा हुआ था यह पौदा छोटा था और अभी आपको अंतर बुझा रहा है इसके डालने से आपको फायदा बुझा रहा है और आपका पेन भी मिर्चा का जब करते थे तो शूख भी जाता था अभी त सब्सक्राइब और फिर डालीएगा पिर मगा के डालीएगा चल ऊर किसी चीज में डाले है उसको अभी तक जीश में डाले में बैगन में डाले उसमें कीसा है चलिए धन्यवाद आप इससे संतुष्ट है इस मिर्चा में निर्मल का बायो संजीवनी और राइजामी का और बायो पावर गोल्ड चार किलो का बाल्टी जो निर्मल का माईको राइजल बायो फटलाइजर है वो डाला गया है और आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से इसका विकास है पौधे का और तक्रीबान 28 दिन ही हुआ है अभी अपधे में फुल आने श्टार हो गया है पतीों का चोड़ी करन प्यापकर देख सकते हैं बहुत अच्छी तरीके से इसका पौदियो का चोड़ी करन भी है और आकक अकम कंचियों की भी संख्या इसमें नए-नए कंचिये भी फेक रहे हैं साथ में इसमें फॉलन भी गिरे-दिरे मिर्चा में आना स्टार्ट हो गया है आप देख सकते हैं बहुत अच्छे तरीके से इसको में काम किया है निर्मल का राईजयमी का बायो संजीवनी और बायो पावर गुल्ड निर्मल का चार गिलो का वाल्टी यह लक्षिपूर गाओं के किसान है जो गोपाल जी है जो लक्षिपूर गाओं ब्लॉक हो गया आपको बक्तियारपू जिला पतना बिहार अभी तक इसमें डालने के बाद अभी एक भी पौधा सुखा नहीं है जो अगले साल इनके फसल जो मिर्चा के खेती करते थे पौधे सुख जाते थे जड़ से जब इसमें शुरुवाती दोर से डला हुआ है अभी तक एक भी पौधा यह नहीं सुखा है